So recently under 5,000 रुपेस के बजट में noise उनकी बहुत ही अच्छी smart watch इस launch कर रहा है So इसी budget में उनकी और एक smart watch बहुत ही जल launch होने वाली है जुके ही noise color pit pro 5 max दोस्तो आज किसी वीडियो में हम इसी smart watch को detail में explore करने वाले है जानिंग इसके specifications के इसकी price है के इसके best features है और ये smart watch को buy करने चाहे फिर नहीं इसके बारे में भी बात करेंगे So चलिए आज की इस वीडियो को start करता है बिना किसी देरी के पश्ट फॉल बात करें इस smart watch के design के तब को बहुत ही premium design देखने मिलता है और ये smart watch इतने सारे colors के अंदर available है इस smart watch के build quality बहुत ही अच्छी होने वाली है और इसके साथ IP6 state rating भी देखने मिलती है डिस्प्ली की बात करें तो 1.96 inches का डिस्प्ली है जिसकी quality भी overall बहुत एच्छी होने वाली है Bluetooth calling का feature है और इसके नरब को noise की true sync technology देखने मिलती है अगर इसकी bat life की बात करें तो normal use पर आपको 5-7 days के असपास चल जाएगी अगर आप calling feature के साथ यूज़ करें तो 2 दिन के असपास चल जाएगी voice assistant का feature भी आपको दिखने मिलता है health related आपको nearly सारे trackers दिखने मिलता है जिसकी heart rate monitor है, SP2 है, sleep tracking है, stress monitoring है, breathing exercise का feature है और इससाथ woman cell tracking का feature भी दिखने मिलता है sports related कितने modes है, वो company में reveal नहीं किया है फिर भी मुझे लगता है 100 के आराण होने वाले है इस smart watch के अनरे आपको कुछ features बहुत ही useful देखने मिलता है जैसे इसका V02 max दोस्तों इसके help से आपको पता चलता है कि आपके body ने कितना oxygen की use किया है during exercise training load insight है जिसके help से आपको पता चलता है कि आपने training कैसी की है moderate की है या फिर heavily की है या फिर कुछ इतने खास नहीं की है post recovery analysis है जिसके help से आपको पता चल जाया कि एक workout करने के बाद आपको recovery करने में कितना time लेगेगा यह सारे features आपको बहुत useful देखने मिलते हैं अगर आप एक athlete है तो यह सारे features आप यूज कर सकते हैं इस smartwatch के दरब को कुछ features extra देखने मिलते हैं जैसे आप एक की click में सारे help parameters एक की time पे check कर सकते हैं मरजम से SOS का feature है जो कि बहुत useful feature है और इस साथ functional ground भी देखने मिलता है smart features जैसे की smart reduction, camera shutter button, weather information, music control इस टाप की features भी आपको देखने मिलते हैं utility features जैसे की timer set करना, alarm set करना, stopwatch लगाना इस टाप की features भी है इस smartwatch के जो watch faces है वो आप अपने हिसाब से customize कर सकते हैं इस smartwatch को smartphone के साथ connect करने के लिए आपको noise weight इस app का use करना पड़ता है इस smartwatch के weight के बात करें तो 70 से लेकर 100 gram के round इस smartwatch का weight होने वाला है, depend करता है आप कौन से type का model buy करते हैं और इस साथ ये smartwatch made in China है या फिर India हो कहीं पे भी mention नहीं है इस smartwatch के कुछ best features की जिस वज़े से गर आप इस smartwatch को buy करना चाहते हैं तो consider कर सकते हैं इस smartwatch का design और build quality आपको बहुत ही अच्छी दिखने मिलते हैं और इस साथ बहुत सारे colors के अंदर ये smartwatch available है बहुत सारे type के straps दिखने मिलते है, AMOLED display और इस साथ सारे basic features भी दिखने मिलते हैं इमरिजन से SOS का feature है जो के बहुत youthful feature है और इस smartwatch के help से आप बहुत सारे health parameters भी चेक कर सकते हैं इस smartwatch के price के बाद करें तो 4 triple एन इसकी price है और इस price के साब से ये smartwatch मुझे थोड़ी सी overpriced लगी हाल लेकिन अगर आपको इस budget में noise अगर accurate trackers प्राइड करते हैं तो ये price भी justify करती है लेकिन अगर आपको इस price में भी accurate trackers नहीं देखने मिलते हैं तो ये price भी ये smartwatch justify नहीं करती अभी smartwatch के trackers accurate है या फिर नहीं उसके बारे में हम अभी की time में तो कुछ नहीं कह सकते क्योंकि ये smartwatch अभी तक launch भी नहीं हुई है सो बाखे की चीजे launch होने के बाद देखते हैं आप इस smartwatch को check out कर सकता है पिन comment के अंदर link है तिल दना आच के इस video में इतना है ऐसी अगली वीडियो में